किसानों के खिले हुए चेहरे केवल सरकारी इश्तिहारों में नजर आते हैं लेकिन इस बार धान की फजल के समय किसान खुश नजर आ रही हैं क्योंकि पंजाब के सीम भगवन्त मानने उनसे जो वादा किया था वो पूरा हो गया है 20 साल के बाद खेतों में नहर का पानी आया है ये तस्वीरे मुख्यमंत्री भगवन्त मान के होम डिश्ट्रिक संगरूर की हैं किसानों के चेहरे खिले हुए हैं क्योंकि मुख्यमंत्री भगवन्त मानने किसानों से जवादा किया था वो पूरा हो गया है सबसे पहले सुनिए धान की फसल से पहले सीएम भगवंत मान ने क्या कहा था आठकांटे बिजली जडी बिजली अपका कहने है पसे कांटे की ने बनाए ने जी एक ने बनाते जी कांटे भी आठकांटे ना सरजंद है असल चुए में कहता है जो आठकांटे देओ चरो इक नोन बने के अठकांटे असी तो नू कहने है मेरत रिकाल जाद रख लेओ ऐस बार मोटरां बंद करके चो ना लगण ला दूगा एननी बिजली में लोगी तो खुशिया मनाते किसानों के वीडियो शोशल मेडिया पर खुब बारेल हो रहे हमने बारेल बीडियो का सट जाने की कोशिस की इसके लिए आज तक के टीम सबसे पहले संगरूर के भुलर हेडी गाउं पहुँची यहां विजली सप्लाई चल रही थी लेकिन ट्यू बेल बंद परे थी किसान अपने खेत में धान लगाने के तयारी कर रहे थी और मुख्यमंत्री भगमंत मान का शुक्री आदा कर रहे थी कि रास हुए दा पानी कैने भी टेल्यांते आगया ओ बिल्कुल सची सच्चाएगा साधे पेंड भी मेरे खलावी जिद्धन दा पंतरा भी शालतों मैं केदे शाधे आज रा नमावने ने खालता रहेगा उते पानी आया निकरे देख्या लाइट जी एक की तरीकतों निर मोटरों खड़ी है ने जी होना जी एक पेंडे चे दो सो मोटर खड़ गी अपी फरक पहने लेड़ी बचतों हुनी है नेरी पानी दाल ने लेवल कटने पीजिया शरकारां बेले शरकार अलानता कारण दिशी वी आठकांटे लेंड आओगी लेकर आमता और ते तुसी भी किसानों का कहना है कि सरकार वाईदा तो हरवार करती थी कि धान के सीजन में 8 घंटे विजली मिलेगी लेकिन कभी पूरी विजली नहीं मिली किसानों को विजली विभाग के जबतरों के भार प्रोटेस्ट करना पड़ता था लेकिन इस बार तस्वीर बिल्कुल अलग है जिसे किसानों के चैरों पर मुस्कान है